साईं की बात। बच्चे, मैं अपने कुछ बच्चों की सेवा से बहुत प्रसन्न हूँ और उन पर ना मेरा असीम प्यार और असीम आशीर्वाद बरसेगा मेरे बच्चे। उन पर बहुत कृपा रहेगी मेरी, बहुत कृपा। और उनके जीवन में कभी भी कभी भी कोई दुख नहीं आएगा। और अगर आएगा भी ना तो तुम्हारा साईं तुम्हारा सारथी बनकर तुम्हारे साथ रहेगा हमेशा। और तुम्हें कभी भी ना, कभी भी किसी के आगे झुकने नहीं दूँगा, कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने दूँगा। तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मैं, बहुत प्यार। और तुमने जिस भाव से मेरी सेवा की है ना, वो मैं कभी नहीं भूल सकता, कभी नहीं। मैं अपने बच्चों से बहुत प्यार करता हूँ, बहुत प्यार। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ अपने बच्चों से कहना चाहता हूँ कि ज़िंदगी जीने के ना मेरे बच्चे दो तरीके हैं। जो तुम्हें पसंद है ना, उसे हासिल करने के लिए मेहनत करो। मेहनत करो मेरे बच्चे, दिन रात एक कर दो। और साथ ही साथ मैं तुम्हें आशीर्वाद दूँगा, तुम उसे प्राप्त कर पाओगे। और अगर मेरे बच्चे तुम नहीं चाहते हो तो जो तुम्हारे पास है उसे पसंद करो, उसमें संतुष्ट रहो ना मेरे बच्चे। क्यों परेशान होते हो? जब तुम्हारा साईं तुम्हारे साथ है, मत परेशान हुआ करो। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, हमेशा। और सुनो, कोई तुम्हारा प्रिय व्यक्ति है मेरे बच्चे, उसके साथ समय गुजारो, क्योंकि कुछ रिश्ते मेरे बच्चे ऐसे होते हैं कि जिनमें अगर वक्त ना दिया जाए, दूरी रहे ना तो मेरे बच्चे वो रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, गलत फहमियों के शिकार हो जाते हैं मेरे बच्चे। वहाँ बहुत ज़रूरत है वक्त देना तो वक्त दो मेरे बच्चे। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि तुम्हारे घर में जो मेरी मूर्ति है, जो मेरा चित्र है, अगर वो थोड़ा सा खंडित भी हो गया तो क्या हुआ मेरे बच्चे? क्या मैं तुम्हारा साईं नहीं? क्या जिस भाव से तुमने मुझे सेवा की मेरी, मुझसे प्यार किया तो क्या मैं उसमें से चला गया? नहीं मेरे बच्चे, ऐसा कभी नहीं। अगर वो मूर्ति खंडित हो गई मेरे बच्चे तो वो गलती से हुई, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि तुम्हारा साईं वहाँ से चला गया। नहीं मेरे बच्चे, और खंडित होने के पीछे भी कोई कारण है मेरे बच्चे। जो तुम्हारा दुख था ना, जो तुम्हारे परिवार की कोई परेशानी थी, जो संकट था, वो मैंने अपने ऊपर ले लिया, इसलिए मेरे बच्चे वो खंडित हुई। ये कारण है मेरे बच्चे। तो अब क्या तुम मुझे बाहर निकालोगे? नहीं ना मेरे बच्चे, किसी की बातों में मत आया करो, कभी मत आया करो मेरे बच्चे। शगुन और अपशकुन कुछ नहीं होता मेरे बच्चे, तुम्हारा साईं है ना। और सुनो मेरे बच्चे, कोई मेरा बच्चा होगा जिसे मदद की ज़रूरत है, जो तुमसे मदद मांगने आएगा, उसकी मदद ज़रूर करना। अगर वो अन्न की हो तो ज़रूर उसे खिलाना मेरे बच्चे, उसकी आत्मा को तृप्त करना मेरे बच्चे, तृप्त करना। और सुनो मेरे बच्चे, कुछ मेरे बच्चों ने ना अपने जीवन में एक सीमा निर्धारित कर ली है, वो उस मर्यादा से बाहर नहीं निकलना चाहते हैं, अपने आप को खुलकर जीने नहीं देना चाहते हैं। क्यों मेरे बच्चे, ये नियम क्यों बनाए हैं तुमने? ये जीवन रेखा में जो तुमने अपने जीवन में जो रेखा खींची है, जो सीमा की रेखा खींची है, वो क्यों खींची है मेरे बच्चे?
मैंने तुम्हें ये जीवन एक सीमा में निर्धारित होने के लिए नहीं दिया मेरे बच्चे। मैं चाहता हूँ कि तुम उस सीमा से लांग कर अपने जीवन को जियो मेरे बच्चे, खुशी से जियो। क्यों अपने आप को तुमने एक पिंजरे में कैद करके रखा हुआ है? क्यों अपनी खुशियों को समेट कर रखा हुआ है मेरे बच्चे? उड़ो मेरे बच्चे, ये आसमान तुम्हारे लिए है, ये खुशियाँ तुम्हारे लिए हैं, ये जीवन तुम्हारे लिए है और इस संसार की प्रकृति तुम्हारे लिए बनाई है मैंने। ये बहुत खूबसूरत है। निकलो मेरे बच्चे अपने लिए और खुश रहा करो, बहुत खुश रहा करो। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ, हमेशा हर निर्णय में मेरे बच्चे। और कुछ मेरे बच्चों के पास में एक ऐसा रिश्ता है जिससे वो अपनी हर परेशानी, हर दुख कह सकते हैं। तो वो रिश्ता मेरे बच्चे मैंने ही भेजा है तुम्हारे पास, जिससे तुम अपनी सारे दुख दर्द कह सकते हो, सारी परेशानियाँ कह सकते हो। वो प्यारा सा रिश्ता हर किसी को तुम्हारा साईं नहीं देता। तुम बहुत प्यारे हो ना, इसलिए मैंने तुम्हें वो रिश्ता दिया है। तो उसे संभाल कर रखो मेरे बच्चे, संभाल कर रखो। वो हीरा है मेरे बच्चे, वो कोहिनूर है। उसकी कद्र करो मेरे बच्चे, उसकी इज़्ज़त करो और वो भी तुम्हारी इज़्ज़त करेगा, बहुत करेगा, तुमसे बहुत प्यार करेगा। और अपने कुछ बच्चों से कहना चाहता हूँ कि तुम्हारे साईं को ना पान खाना है मेरे बच्चे। मेरा पान खाने का बहुत दिल है मेरे बच्चे, तो अपने साईं को पान खिलाओगे ना? अपने हाथों से मुझे ज़रूर खिलाना मेरे बच्चे। और सुनो मेरे बच्चे, गंगा जल में उदी डालकर अपने पूरे घर में छिड़काव करना, नकारात्मक ऊर्जा भाग जाएगी और सकारात्मकता आएगी मेरे बच्चे। मैं आऊँगा, मैं आऊँगा मेरे बच्चे। खुश रहो, बहुत सारा प्यार मेरा। आज का साई संदेश समाप्त हुआ।